हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Rupen, fact box Rupen YouTube channel से, और आज मैं आपको India के बारे में 10 इंटरेस्टिंग फैक्ट्स बताऊंगा। So let's start. Fact number 1, दुनिया का सबसे बड़ा स्टैचू India का ही है। ये स्टैचू सरदार वल्लभ भाई पटेल का है। इसको स्टैचू ऑफ यूनिटी भी कहा जाता है। ये स्टैचू गुजरात में है और इसकी हाइट 182 मीटर्स है। इस स्टैचू को बनाने में 5 साल लग गए थे। 31 अक्टूबर 2018 को श्री नरेंद्र मोदी ने इस स्टैचू को इनॉग्रेट किया। फैक्ट नंबर 2, दुनिया का सबसे लंबा रेलवे स्टेशन गोरखपुर यूपी में है। ये स्टेशन 1355 मीटर लंबा है। फैक्ट नंबर 3, दुनिया की सबसे ऊंची मोटरेबल रोड लेह में है। ये रोड 5670 मीटर ऊंची है। ये रोड लेह को पेंगोंग लेक से कनेक्ट करती है। फैक्ट नंबर 4, क्या आपको पता है कि India में कौन से शहर में सबसे पहली बिजली आई थी? आपको लगेगा कि जवाब होगा मुंबई या दिल्ली, पर नहीं, इसका जवाब है दार्जिलिंग, वेस्ट बंगाल। दार्जिलिंग में पहली बार बिजली 1897 में आई थी। फैक्ट नंबर 5, दुनिया का सबसे ऊंचा क्रिकेट ग्राउंड India में ही है। जी हाँ, और ये ग्राउंड चैल हिमाचल प्रदेश में है। ये ग्राउंड 2444 मीटर्स की ऊंचाई पर है। फैक्ट नंबर 6, ये बात तो हम सभी को पता है कि प्लास्टिक हमारे एनवायरनमेंट को ख़राब कर रहा है। इसीलिए अक्षर स्कूल गुवाहाटी ने एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव लिया है कि वो बच्चों से फीस पैसों में नहीं लेंगे, बल्कि प्लास्टिक वेस्ट की तरह लेंगे। जी हाँ, प्लास्टिक वेस्ट। ये बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है क्योंकि ये एनवायरनमेंट फ्रेंडली है। फैक्ट नंबर 7, दुनिया में सबसे ज़्यादा वेजिटेरियंस India में ही हैं। India की पॉपुलेशन 1.2 बिलियन है और उस 1.2 बिलियन में से 31% लोग मीट नहीं खाते, यानी कि वो वेजिटेरियंस है। फैक्ट नंबर एट, ये बहुत ही फैसिनेटिंग फैक्ट है क्योंकि एक ऐसा भी गांव है जहां पर दरवाजे नहीं होते हैं। जी हाँ, शनि शिंगणापुर महाराष्ट्र का एक ऐसा गांव है जिसमें किसी भी घर में डोर्स नहीं होते, सिर्फ डोर फ्रेम्स ही होती हैं। और उससे भी सरप्राइजिंग बात ये है कि आज तक उस गांव में एक भी चोरी नहीं हुई है। गांव के लोग ये बात मानते हैं कि यहाँ कोई चोरी नहीं करता क्योंकि वह डरते हैं कि शनि भगवान उनसे और उनके परिवार से नाराज़ हो जाएंगे। फैक्ट नंबर नाइन, हम सब ने फ्लोटिंग बोट्स और फ्लोटिंग हाउसेस के बारे में तो सुना ही है, पर क्या आपने फ्लोटिंग Post Office के बारे में सुना है? जी हाँ, दुनिया में एक फ्लोटिंग Post Office भी है और ये Post Office श्रीनगर की डल लेक में है। जी हाँ, ये ऐसा इकलौता Post Office है जो पानी के ऊपर तैरता है। Fact number ten, final fact, ये बात तो हम सभी को पता है कि India की मेन भाषा हिंदी ही है, फिर भी India सभी इंग्लिश स्पीकिंग कंट्रीज में से India के सेकंड नंबर पे सबसे ज़्यादा इंग्लिश स्पीकर्स है, सिर्फ यूएसए से पीछे। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। And thanks for watching.